जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है तन्मय और स्वागत करता हूँ मेरी YouTube channel Tanmay self creation को। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि ये जो 8 एम mm का जो series light होता है ना, ये वाला जो series light होता है, इसका जो सर्किट का, वो जो सर्किट तैयार होता है, वो सर्किट आप कैसे बनाएँगे, इसी का ऊपर इस वीडियो बना रहा है। तो दोस्तों, ये जो है मेरा 8 एम mm का series light है। ये लाइट भी आप खुद बनाएँगे, मेरा वीडियो भी इसका ऊपर अपलोड कर चुका हूँ, आप जाकर मेरे चैनल के देख लीजिए। और 5 mm series light का ऊपर भी मैं वीडियो डाल चुका हूँ, वो भी जाकर आप देख लीजिए। तो ये मेरा 8 एम mm का series light है। इसी का जो सर्किट होता है ना, वो सर्किट हम कैसे बनाएँगे इस वीडियो में हम देखेंगे। तो उसके लिए आपको क्या क्या लेना होगा, पहले उसको ले जाइए। तो वो जो सर्किट, ये तो पहले आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो सर्किट मार्केट में मिल रहा है ऐसे तरह वो पहले से ही ये सोल्डरिंग होके ये पीसीबी के अंदर लगाकर आता है। तो उसी सर्किट भी लेकर आप उस series light का सर्किट बना सकते हो और उस series light पे आप लगा सकते हो। तो आप, आप खुद बनाना चाहते हैं तो वो जो series light का सर्किट, तो वो लाइट भी, वो सर्किट भी मैं बताऊंगा, आप खुद भी कैसे बनाएंगे मैं इसको बताऊंगा। तो इसका अंदर जो सर्किट जो कंपोनेंट लगा है उसका वैल्यू मैं आपको बताऊंगा और उसको कैसे तैयार करेंगे देखेंगे। तो पहले आपको लेना होगा जो उसका पीएफ होता है ना, ये वाला देखिए, ये जो पीएफ होता है, ये सर्किट का ये पीएफ, ये जो पीएफ होता है ये 105 जे 400 वोल्ट का आपको जो मार्केट में खरीद के लेना होगा। आपको दुकान में ये कहना होगा कि 105 जे 400 वोल्ट का पीएफ देगा, 105 जे 400 वोल्ट या एक सौ पंचावन जे 450 वोल्ट। यो क्यों इसका वैल्यू होता है मैं आगे में बताऊंगा। आपको ये पीएफ लेना होगा 105 जे 400 वोल्ट या एक सौ पंचावन जे 450 वोल्ट। तो इसी तरह आपको पीएफ लेना होगा। उसके बाद जो आपको लेंगे तो रजिस्टर लेना होगा। तो ये देखिए, ये मेरा वन एम का रजिस्टर है, मैं पहले से ही खरीद कर ला चुका हूँ। तो ये इसी तरह देखेगा ये रजिस्टर, देखिए ये वाला, ये वन मेगा ओम का रजिस्टर है। आपको ये भी लेना होगा ये रजिस्टर। देखिए मैं दो तीन लेता हूँ। तो ये मेरा वन एम का रजिस्टर चला गया, आपको लेना होगा ये वन एम का रजिस्टर। उसके बाद जो डायोड लेना होगा, देखिए दोस्तों, ये I N four zero zero seven का वन एम्पियर का डायोड है। ये जो डायोड का वैल्यू है वन एम्पियर का I N four zero zero seven का ये डायोड है। आपको चार डायोड लेना होगा। तो ये देखिए डायोड ऐसे तरह देखिएगा दोस्तों, देखिए ये मेरा डायोड है। तो डायोड आप चार लेना होगा। उसके बाद आपको और एक रजिस्टर चाहिए, वो हंड्रेड ओम का, हंड्रेड ओम का और एक रजिस्टर चाहिए। ये जीरो पॉइंट फाइव वाट का या वन वाट का भी आप ले सकते हो। तो ये हंड्रेड ओम का एक रजिस्टर लेंगे। तो देखिए ये मेरा हंड्रेड वाट का एक रजिस्टर हो गया। उसके बाद जो ये मेरा देखिए, ये पीएफ भी बोला सकते हो आप और ये नॉन पोलर कैपेसिटर भी आप बोल सकते हो, क्योंकि नॉन पोलर का मतलब इसका पॉजिटिव नेगेटिव कोई नहीं है। तो यहाँ पे यहाँ पे भी इनपुट दे सकते हो और यहाँ पे भी इनपुट दे सकते हो, इसका कोई पॉजिटिव नेगेटिव नहीं है। और उसके बाद आपको एक पोलर कैपेसिटर लेना होगा। देखिए दोस्तों, पोलर कैपेसिटर का मतलब ये देखिए इसका नेगेटिव पॉजिटिव होता है। तो ये मेरा जो बीच वाली जो माइनस वाली जो मार्क होता है उसका साइड जो लीड निकला है ये मेरा नेगेटिव होगा, ये मेरा पॉजिटिव होगा और इसका वैल्यू है 2.2 म्यू एफ 450 वोल्ट। तो उसका वैल्यू का हिसाब से आपको जो पी के पी एफ लेना होगा, आपको 105 से 400 वोल्ट लेना होगा। और ये देखिए, ये 2.2 म्यू एफ 400, ये इसका जो वोल्टेज का मुताबिक आपको ये वाला कैपेसिटर लेना होगा। मान लो कि यह हमारा 450 वोल्ट ले रही है और ये 400 वोल्ट लेंगे तो ये कैपेसिटर फट जाएगा। और आप यहाँ पे 450 वोल्ट लेंगे, सॉरी यहाँ पे आपको 400 वोल्ट, तो यहाँ पे 450 वोल्ट भी लगाएंगे कोई बात नहीं। आपको यहाँ पे 400 वोल्ट और ये पे 450 वोल्ट भी लगाएंगे कोई मतलब नहीं, तो ये कोई ब्लास्ट ब्लास्ट नहीं होगा, तो ये अच्छे से चलेगा। तो इसका, इसका वैल्यू को देखकर ये कैपेसिटर आपको लगाना चाहिए। तो मेनली आपको दे, देखना होगा 105 जे या एक सौ पंचावन जे, ये तो फिक्स है, और यहाँ पे 2.2 म्यू एफ फिक्स है। तो इसका जो वैल्यू चेंज होगा, आप मान लो कि यहाँ पे 400 वोल्ट का पीएफ लगाएंगे तो यहाँ पे भी आप 400 वोल्ट का कैपेसिटर लगाना होगा, और यहाँ पे कि 450 वोल्ट का पीएफ लगाएंगे तो यहाँ पे भी आपको 450 वोल्ट का कैपेसिटर ये लगाना होगा। तो ऐसे तरह हो गया हमारा कंपोनेंट, सिर्फ इससे चाहिए। तो चलते हैं, शुरू करते हैं ये कैसे तैयार होता है वो सर्किट। तो ये तो मार्केट में आने वाला जो सर्किट है, ये वाला सर्किट, तो उसको मैं छोड़ देता हूँ। उसके बाद आपको जो सर्किट बनाना चाहिए तो देखिए, तो आपको मैं डायग्राम की मदद से भी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं डायग्राम कटाकर यहाँ पे दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आपको जो के, मेरा पहले डायग्राम में बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, ये मेरा सर्किट का डायग्राम होगा। तो यहाँ पे जो मेरा इनपुट होगा, देखिए ये मेरा इनपुट, ये मेरा 220 वोल्ट एसी जाएगा, 220 से 230 वोल्ट एसी यहाँ पे इनपुट होगा। इनपुट होने के बाद आपको यहाँ पे जो पीएफ लगाना होगा, देखिए ऐसे तरह लगाना होगा। तो पीएफ मेरा ये वाला हो गया और इसका पैरेलल में आपको वन एम का रजिस्टर लगाना होगा। तो वन मेगा ओम का रजिस्टर लेना होगा और इसका जो पीएफ का जो वैल्यू है 105 से 400 वोल्ट, 105 जे 400 वोल्ट और एक सौ पंचावन जे 450 वोल्ट, ये दो वैल्यू आपको लेना होगा। तो ये मेरा वैल्यू चला गया। उसके बाद इसका जो एक साइड में ये पीएफ लगेगा और दूसरी वाली जो साइड है यहाँ पे आपको और एक रजिस्टर लगेगा। तो ये इसका जो वैल्यू है ये हंड्रेड ओम का, हंड्रेड ओम का ये वैल्यू रहेगा। उसके बाद ये जो दोनों इसका इनपुट चला गया। आपको यहाँ पे एक डायोड लेना होगा। डायोड जो होता है ऐसे, ये देखिए ये मेरा जो डायोड होगा तो यहाँ पे लगेगा। तो देखिए ये मेरा पीएफ ऐसे रह गया। उसके बाद ये वन एम का रजिस्टर यहाँ पे लगा गया और यहाँ पे मेरा हंड्रेड ओम का और एक रजिस्टर यहाँ पे लगा दिया। उसके बाद जो डायोड का जो connection होगा, देखिए दोस्तों डायोड ऐसे तरह आपको रखना होगा। मैं पहले डायग्राम बता देता हूँ। तो ये साइड पे भी आप डायग्राम देख सकते हो, ऐसे तरह भी आप इसको डायोड को भी ब्रिज रेक्टिफायर जो बोलते हैं ना, जो एसी से डीसी से एसी को डीसी से कन्वर्ट करेगा, वही जो डायोड का जो connection यहाँ पे रहेगा। तो डायोड का आपको देखिए दोस्तों, ये डायोड का जो देखिए एक जो ब्लैक कलर होता है ना, ये वाला जो ब्लैक कलर होता है, ये ब्लैक कलर इसका इनपुट पॉजिटिव इनपुट रहेगा और ये जो व्हाइट कलर है इसका नेगेटिव आएगा। तो मान लें कि हमारे हम यहाँ पे पॉजिटिव देंगे तो यहाँ पे जो आउटपुट निकलेगा पॉजिटिव निकलेगा, क्योंकि इसका अंदर जो करंट फ्लो होकर यहाँ पे जो आउटपुट निकलेगा ये होगा इसका पॉजिटिव। तो डायोड को आपको जो व्हाइट कलर जो होता है इसका पॉजिटिव निकलेगा। तो व्हाइट कलर को मैं यहाँ पे इसी तरह मार्क कर देता हूँ। देखिए दोस्तों ये जो छोटा ब्लैक में मैं मार्क कर देता हूँ तो ये मेरा व्हाइट कलर जो होता है, तो दोनों व्हाइट कलर को यहाँ पे ऐसे तरह लगाना चाहिए। तो मैं देखिए दोस्तों ये मेरा डायोड हो गया। डायोड को connection देखिए दोनों व्हाइट को आपको आपस में दोनों को इस साइड connection कर देना होगा। तो देखिए ये मेरा दोनों व्हाइट है, ये वाला जो व्हाइट है, तो इसी व्हाइट को मैं लगाऊंगा, देखिए आपस में connection कर देता हूँ। कर देने के बाद यहाँ पे मैं रख देता हूँ। और उसके बाद इस जो जो दोनों व्हाइट जो मेरा ब्लैक कलर जो होता है, ये मेरा व्हाइट कलर जो मार्क होता है ये मेरा ब्लैक कलर है। तो डायोड जो ऐसे तरह देखेगा दोस्तों, तो मैं ऊपर में एक बता देता हूँ। तो ये हो गया इनपुट, ये हो गया आउटपुट। तो देखिए डायोड मैं ऐसे तरह रख देता हूँ, तो पास में भी आप दिखा देता हूँ। देखिए ऐसे तरह रहेगा, ये व्हाइट कलर जो है ये यहाँ वाला रहेगा, ब्लैक कलर ये इसका पॉजिटिव। तो ये मेरा एक डायग्राम चला गया। उसके बाद और जो दोनों डायोड आपको लेना होगा, तो यहाँ पे जो ब्लैक वाली होता है ना, जो डायोड का जो ब्लैक वाली इनपुट होगा वहीं पे आपको शॉर्ट करके ऐसे तरह आपको फोल्ड कर देना होगा। तो देखिए इसको आप ऐसे तरह फोल्ड कर दीजिए। फोल्ड कर देने के बाद यहाँ पे शॉर्ट कर दीजिए, तो ये चला गया इस तरह। तो उसके बाद आपको इसका जो निकलेगा, ये देखिए ये वाला जो निकल रहा है और यह वाला जो निकल रहा है, तो ये दोनों हो गया। और इसका जो और जो दोनों डायोड का इसी तरह ये connection हो जाएगा। देखिए ऐसे करके आपको इसी तरह connection करके यहाँ पे इसको फोल्ड कर दीजिए।
हो गया हमारा। तो उसके बाद आपको या इसको कटर से ज़रिए काट देना होगा। उसका लीड को जो बड़ा वाला जो होता है लीड, उसको भी आप काट दीजिए। काट दिया तो यहाँ पे इसी तरह रह गया। तो मैं पास में भी आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए इसका इनपुट जो रहेगा, मैं डायग्राम यहाँ पे भी बता रहा हूँ, तो साइड में देखिए जो फोटो निकल रहा है वही फोटो को देख लीजिए, इसका connection हो जाएगा। तो इनपुट यहाँ पे दूंगा तो पावर का सप्लाई जो आउटपुट यहाँ पे निकलेगा, ये पॉजिटिव आउटपुट निकलेगा और ये नेगेटिव आउटपुट निकलेगा। तो यहाँ पे मेरा आउटपुट निकलेगा यहाँ पे और इसको पॉजिटिव निकलेगा। तो दोस्तों ये जो सर्किट में बता रहा हूँ आपको, जो 80 एम एम सर्किट लेना होगा इसका अंदर, तो आपको जो 80 एम एम एलईडी लेना होगा, वो जो एलईडी आपको 50 से 60 पीस लेना होगा, 50 से 60 पीस आपको लेना होगा, उसको सीरीज में लगाना होगा। तो मान लो कि ये मेरा सभी का जो 80 एम एम लाइट है, तो ये मेरा एक मान लो कि मेरा 80 एम एम का लाइट है और इसका पॉजिटिव और इसका नेगेटिव। तो और एक लाइट है तो इसका पॉजिटिव और ये नेगेटिव, और एक लाइट है तो इसका पॉजिटिव ये नेगेटिव। सीरीज का मतलब आपको वो एक एक नंबर एलईडी का पॉजिटिव के साथ इनपुट देंगे डीसी सप्लाई, उसका जो आउटपुट निकलेगा नेगेटिव, दूसरी दूसरी नंबर एलईडी का पॉजिटिव के साथ connection करेंगे। तो इसका पॉजिटिव एक नंबर एलईडी के साथ connection हो गया पॉजिटिव से, और इसका जो एक नंबर एलईडी का जो नेगेटिव वो दो नंबर एलईडी का पॉजिटिव के साथ connection हो गया, और दो नंबर एलईडी का नेगेटिव के साथ तीन नंबर एलईडी का पॉजिटिव connection हो गया। ऐसे तरह आपको 50 से 60 एलईडी, 50 से 60 एलईडी आपको सीरीज में लगाना होगा। 50 से 60 एलईडी आपको सीरीज में लगाना होगा। उसके बाद वो जो एलईडी का जो मैं और एक एलईडी यहाँ पे लगा देता हूँ, ये मेरा मान लो कि मेरा 50 नंबर एलईडी यहाँ पे आ गया, तो इसका पॉजिटिव, तो देखिए यहाँ पे मेरा 50 नंबर एलईडी जो सीरीज में लगाकर ये मेरा लास्ट वाली एलईडी का नेगेटिव, डायरेक्ट ये जो इनपुट आउटपुट निकल रहा है ये मेरा नेगेटिव यहाँ पे होगा। तो मैं उसका तो वीडियो में डाल चुका हूँ उस series light का ऊपर जो 8 एम एम का वीडियो, तो ये आई बटन आप देख रही है वहीं पे जाकर देख लीजिए, और लिंक भी वहां पे दे चुका हूँ और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे चुका हूँ। तो ये देखिए मेरा कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे जो निकलेगा हमारा जो आउटपुट निकलेगा, तो ये देखिए ये 180 वोल्ट, 80 वोल्ट डीसी से वन, 180 वोल्ट डीसी से 190 वोल्ट डीसी आपको ये निकल रहा है। तो ये डीसी निकलेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे निकलेगा। तो मैं सर्किट भी connection करके आपको दिखाऊंगा।
कैसे तरह होगा सोल्डरिंग करके भी मैं दिखाऊँगा। और एक बात दोस्तों, आपको रजिस्टर वैल्यू जानना होगा तो आपको ये मल्टीमीटर लेना होगा। मल्टीमीटर लेने के बाद देखिए यहाँ पे मेरा जो वैल्यू है रजिस्टर का वैल्यू, तो प्रोब को आपको कॉमन पे कॉमन लगाएँगे ब्लैक कलर, और जो वोल्ट ओम और मिली एम्पियर वही सब वहीं पे कर लगाएँगे। तो मल्टीमीटर का ऊपर मैं वीडियो बनाऊँगा, आपको पहले से ही जानते होंगे तो देख लीजिए एक बार। तो देखिए मेरा हंड्रेड ओम का ये वैल्यू में मुझे निकलेगा। देखिए यहाँ पे मैं मापूंगा तो ये दो सौ ओम, देखिए यहाँ पे मेरा हंड्रेड ओम का, ये देखिए एक सौ पाँच, एक सौ तीन, इसी तरह हंड्रेड ओम का मेरा ये रजिस्टर है। इसी तरह आपको माप देना होगा। तो मैं इसका ऊपर ही वीडियो बनाऊंगा। तो अभी मैं आपको जो, जो उसका लिए कंपोनेंट चाहिए तो मैं आपको बता देता हूँ। और सॉरी, और एक दोस्तों बताने भूल गया, तो आपको जो कैपेसिटर लगाना होगा ये जो 2.2 म्यू एफ का 450 वोल्ट, आपको पहले आपको देखना होगा कि यहाँ पे मैं देखिए मैं इसका वैल्यू लिखा हूँ 450 वोल्ट और 400 वोल्ट, इस जो पीएफ का वैल्यू है। तो इस पीएफ को देखकर आपको ये कैपेसिटर लगाना लगाना होगा। यहाँ पे, पे तो फिक्स हो गया, आप सौ पंचावन जे भी ले सक, ले सकते हो, 105 जे के भी आप पीएफ लगा सकते हो। तो यहाँ पे भी एक और एक फिक्स है इसका जो 2.2 म्यू एफ का, देखिए ये मेरा जो 2.2 म्यू एफ का इसका वैल्यू ये फिक्स है। तो इसको देखकर आपको यहाँ पे लगाना होगा। मान लो कि यहाँ पे आपको 450 वोल्ट का पी जो पीएफ लगाना आप लगा रही है, तो उसका मुताबिक यहाँ पे जो पीएफ जो कैपेसिटर लगाएंगे उसका भी वैल्यू आपको 2.2 म्यू एफ 450 वोल्ट ही होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आप 450 वोल्ट इनपुट देंगे और ये आपको ये जो आपको कैपेसिटर 400 वोल्ट का होगा, तो ये ज़्यादा करंट जो पास होगा ये सह नहीं पाएगा, इसलिए ये ब्लास्ट हो जाएगा। तो उसी वैल्यू का मुताबिक आपको लगाना होगा। तो आपका मन में और एक डाउट होगा कि ये तो हमारा जो आप, हमारे घर में जो आता है 250 वोल्ट का जो इलेक्ट्रिसिटी आ रहा है, तो हम 450 वोल्ट क्यों ले रहे हैं? 450 वोल्ट इसलिए ले रही है, आप वो 250 वोल्ट से भी आप चल, चला सकते हो। और आपको जो जनरेटर होता है ना, और जो शादी में जो जनरेटर होता है उसका भी जो जो वोल्टेज निकल रहा है उस जनरेटर में एक बार 160, 170 ऐसे तरह वोल्टेज निकल रहा है, उसी को लाइट को प्रोटेक्शन देने के लिए ये मैं पीएफ लगा रखा हूँ। तो ये पीएफ ऐसे तरह लगाएगा। तो मान लो कि हमारा 400 वोल्ट का पीएफ ही लगाएंगे, यहाँ पे 400 वोल्ट लगाना चाहिए। और एक बात दोस्तों, यहाँ पे और कॉमन हो गया, तो यहाँ पे जो मैं 400 वोल्ट का आप यहाँ पे पीएफ लगा रखे, तो यहाँ पे आप 450 वोल्ट का भी पीएफ कैपेसिटर लगा सकते हो। तो ऐसे तरह हो गया।
तो कैपेसिटर जो लगाएँगे, ये मेरा कैपेसिटर पॉजिटिव पॉजिटिव साइड हो गया, ये मेरा नेगेटिव साइड है। नेगेटिव को नेगेटिव के साथ लगाएँगे, पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ लगाएँगे। तो ऐसे तरह कैपेसिटर का connection हो जाएगा। ये कैपेसिटर का वैल्यू है 2.2 म्यू एफ 400। ये मेरा जो मैं पी एफ लगाऊँगा 400 वोल्ट का, ये मेरा 400 वोल्ट का हो जाएगा इसका वैल्यू। तो मैं तो बता दिया हूँ। तो उसके बाद आपको कंपोनेंट का जो चाहिए मैं आपको और एक बार बता देता हूँ। तो उसका जो पीएफ आपको लगाना होगा, पीएफ का वैल्यू मैं बता दूँगा, और रजिस्टर का वैल्यू, रजिस्टर और एक रजिस्टर का वैल्यू भी मैं बताऊंगा, और उसके बाद जो डायोड का वैल्यू मैं बताऊंगा, और जो पोलर कैपेसिटर पी कैपेसिटर मैं लिखा रखा हूँ, तो पोलर कैपेसिटर का वैल्यू भी मैं बताऊंगा। तो पीएफ का जो वैल्यू है एक सौ पंचावन जे चार सौ पचास वोल्ट या एक सौ पाँच जे चार सौ वोल्ट। देखिए ऐसे तरह हो गया इसका हमारा पीएफ का वैल्यू। और रजिस्टर का जो एक वैल्यू है यहाँ पे जो लगाएगा, देखिए दोस्तों यहाँ पे जो वैल्यू लगाएँगे ये वन मेगा ओम का वैल्यू है, वन मेगा ओम का जो रजिस्टर है वैल्यू इसका, और ये वन वाट का। और रजिस्टर जो इस साइड जो लगेगा हंड्रेड ओम का, हंड्रेड ओम का जो वैल्यू है ये भी वन वाट का। आप जीरो पॉइंट फाइव वाट भी ले सकते हो और वन वाट भी ले सकते हो। तो डायोड का जो वैल्यू होगा I N four zero zero seven का जो डायोड होता है इसी तरह लगेगा, और ये वन एम्पियर का डायोड है, वन एम्पियर डायोड है। और जो पोलर कैपेसिटर का वैल्यू है ये two point two mu F का, two point two mu F का चार सौ volt, two point mu F चार सौ वोल्ट और two point two mu F चार सौ पचास वोल्ट। तो आपको उसी तरह आपको लगाना होगा, जो पचास सी डी ऐसे तरह लगेगा। तो मैं सोल्डरिंग करके बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा, तो मैं छो, एक छोटा सा करके दिखा देता हूँ तो कैसे तरह ये बनेगा। तो इस सर्किट को देख लीजिए, ये इसी तरह भी बनेगा। तो मेरा जो इनपुट देखिए दोस्तों, ये मेरा वन एम का रजिस्टर के साथ यहाँ पे लगा रखा हूँ। तो इस कागज़ का ऊपर मैं connection करके बता देता हूँ, तो उसी तरह रहेगा सर्किट। तो आप इस वाला सर्किट का डायग्राम आप पहले अच्छे से देख लीजिए, उसके बाद आपको connection करने में अच्छा रहेगा। तो देखिए यहाँ पे मेरा थोड़ा जूम कर देता हूँ यहाँ पे। तो ये मेरा पी एफ वैल्यू और इसका जो रजिस्टर का यहाँ पे लगा रखा हूँ। उसके बाद जो आपको डायोड लगाना होगा इसी के साथ यहाँ पे सोल्डरिंग कर देना होगा। देखिए दोस्तों ये जो मेरा पॉजिटिव आउटपुट निकलेगा ये इसका साथ यहाँ पे connection हो जाएगा। इसी तरह connection हो गया। connection हो देने हो, हो जाने के बाद यहाँ पे जो आपको एक हंड्रेड ओम का रजिस्टर चाहिए इसी तरह, तो ये मेरा हंड्रेड ओम का रजिस्टर यहाँ पे इसी तरह सोल्डरिंग होगा। तो देखिए connection देखिए अच्छे से मैं बाद में भी बता दूँगा पा, पास में लेकर। तो उसका जो पी कैपेसिटर होता है ना, कैपेसिटर का जो नेगेटिव इस साइड रहेगा और पॉजिटिव इस साइड रहेगा। तो देखिए मैं ऐसे तरह आपको connection करके दिखा रहा हूँ, connection तो नहीं कर रहा हूँ, तो आपको देखिए ऐसे तरह रहेगा। ये मेरा सर्किट का हो गया। तो मैं आपको पास में लगा कर दिखाऊंगा। तो देखिए, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो मेरा इनपुट रहेगा, यहाँ पे मेरा इनपुट होगा, ये मेरा 220 वोल्ट एसी इनपुट होगा। ये पीएफ का जरिए यहाँ पे निकलेगा। उसके बाद ये मेरा 100 ओम का रजिस्टर रहेगा और ये पीएफ और 1 एम का रजिस्टर यहाँ पे देखिए ऐसे तरह ये connection हो रहा है। तो ये मेरा पॉजिटिव की साइड इसका इनपुट निकलेगा और ये मेरा नेगेटिव की साइड इनपुट निकलेगा। तो ये, ये दोनों साइड में आपको एसी का connection कर देना होगा। तो connection कर देने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे जो निकलेगा, जो हमारा आउटपुट निकलेगा मेरा, तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जो मेरा आउटपुट निकलेगा, ये मेरा पॉजिटिव निकलेगा, डीसी आउटपुट निकलेगा यहाँ पे पॉजिटिव, और ये मेरा नेगेटिव आउटपुट निकलेगा। तो ऐसे तरह नेगेटिव आउटपुट निकलेगा। आपको जो कैपेसिटर लेना होगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे मेरा जो कैपेसिटर है ये वन जो नेगेटिव वाला जो होता है ये इस साइड रहेगा और पॉजिटिव जो वाला होता है वो उस साइड रहेगा। तो कैपेसिटर का आपको ऐसे तरह करके सोल्डरिंग कर देना होगा। देखिए नेगेटिव मेरा नेगेटिव साइड, ये देखिए नेगेटिव नेगेटिव साइड, पॉजिटिव उस साइड रहेगा। तो इसका आउटपुट ऐसे तरह निकलेगा। तो यहाँ पे आपको 50 से 60 एलईडी सीरीज में लगाना होगा। तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा उसका लिंक, जाकर देख लीजिए उस series light कैसे बनाएंगे। इसका पॉजिटिव series light यहाँ पे लगाएंगे और लास्ट वाला जो नेगेटिव इस तरह लगेगा। तो देखिए ये मेरा सर्किट का connection हो गया। तो आपको ये सर्किट का connection अभी नहीं समझ में आ रहा है तो मुझे comment करके बताना। तो और एक बार भी मैं सर्किट का ऊपर video बना चुका हूँ, बना दूंगा। तो दोस्तों इस video में इतना ही। तो video अच्छा लगा तो फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और comment भी कर दीजिए और video को एक बार लाइक भी कर दीजिए। और अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे जो लाल रेड कलर का जो होता है सब्सक्राइब का सिंबल, वहीं पे जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको दबाकर ऑल वाला नोटिफिकेशन का बजा बजा दीजिए। तो जब भी मैं इसी तरह नया नया video अपलोड करूंगा तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो thank you दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले video में।